लीजे सुनिये मुझे प्रेम चंद के लिखे कथा संग्र है मान सरुवर आठ की कहानी बोध मेरी यनि समीर गोस्वामी की आवाज में पंडित चंद्रधर ने एक अपर प्राइमरी में मुदर्रिसी तो कर ली थी किन्तु सदा पच्टाय करते कि कहां से इस जंजाल में आफ़से यदि किसी अन्निवे भाग में नौकर होते तो अब तक हाथ में चार पैसे होते आराम से जीवन व्यतीत होता यहां तो महीने भर प्रतीक्षा करने के पीछे कहीं पंद्रह रुपे देखने को मिलते हैं वो भी धर आए उधर गायब ना खाने का सुख ना पहनने का आराम हमसे तो मजूर ही भले पंडित जी के पडोस में दो महाशाय और रहते थे एक ठाकुर अतिबल सिंग वो थाने में हैट कॉंस्टेबिल थे दूसरे मुंशी बैजनात वो तहसील में सियाहे नवीस थे इन दोनों आदमियों का वेतन पंडित से कुछ अधिक न था तब भी उनकी चैन से गुजरती थी संद्या को कचहरी से आते बच्चों को पैसे और मिठाईया देते दौनों आदमियों के पास तहलुए थे घर में कुर्सियां, मेजें, फर्श, आदी सामग्रियां मौझूद थे ठाकुर साहब शाम को आराम कुर्सी पर लेट जाते और खुश्बूदार खमीरा पीते, मौझूद जी को शराब तबाब का व्यसन था अपनी सुसजित कमरे में बैठे हुए बोतल की बोतल साफ कर देते जब कुछ नशा होता तो हार्मोनियम बजाते, सारे महले में उनका रोब दाब था उन दोनों महाशाय को आते जाते देखकर बनी उठकर सलाम करते उनके लिए बाजार में अलग भाव था, चार पैसे की चीज़ टके में लाते लकड़ी इंधन मुफ्त में मिलता पंडित जी उनके ठाट बाट को देखकर कुड़ते और अपने भाग को कोसते वो लोग इतना भी न जानते थे कि प्रित्वी सूर का चक्कर लगाती है अथ्वा सूर प्रित्वी का साधारन पहाडों का भी ग्यान ना था तिस पर भी ईश्वर ने उन्हें इतनी प्रभूता दे रखी थी ये लोग पंड़िजी पर बड़ी करपा रखते थे कभी सेर आद सेर दूद भेज देते और कभी थोड़ी सी तरकारिया किन्तु इसके बदले में पंड़िजी को ठाकुर साहब के दो और मुन्शी जी के तीन लड़कों की निगरानी करनी पड़ती ठाकुर साहब केहते पंड़िजी ये लड़के हर घड़ी खेला करते हैं जरा इनकी खबर लेते रही है मुन्शी जी केहते ये लड़के आवरा हुए जाते हैं जरा इनका ख्याल रखिये ये बाते बड़ी अनुगरह पूर्ण रीत से कही जाती थी मानु पंडित जी उनके खुलाम है पंडित जी को ये वैवहार असह था किन्तु इन लोगों को नाराज करने का साहस न कर सकते थे उनकी बदूलत कभी कभी दूद दही के दर्शन हो जाते कभी अचार चटनी चख लेते केवल इतना ही नहीं बाजार से चीज़ें भी सस्ती लाते इसलिए बेचारे इस अनीत को विश के घूट के समान पीते इस दुरवस्था से निकलने के लिए उन्होंने बड़े बड़े यत्न किये प्रार्थना पत्र लिखे अफसरों की खुशामदें की पराशा पूरी न हुई अंत में हार कर बैठ रहे हाँ इतना था कि अपने काम में तुरटी न होने देते ठीक समय पर जाते, देर करके आते, मन लगा कर पढ़ाते इस से उनके अफसर लोग खुश थे साल में कुछ इनाम देते और वेतन वृद्धी का जब कभी अफसर आता उनका विशेष ध्यान रखते किंति इस विवाग की वेतन वृद्धी उसर की खेती है बड़े भाग से हाथ लगती है बस्ती की लोग उनसे संतुष्ट थे लड़कों की संख्या बढ़ गई थी और पाठशाला की लड़के भी उन पर जान देते थे कोई उनके घर आकर पानी भर देता कोई उनकी बकरी के लिए पतियां तोड़ लाता पंडिज जी इसी को बहुत समझते थे एक बार सावन के महिने में मुंशी बैजनाथ और ठाकुर अतिबल सिंग ने श्री अयुद्या जी की यात्रा की सलाह की दूर की आत्रा थी हफ्तों पहले से तैयारिया होने लगी बरसाथ के दिन सापरिवार जाने में अरचन थी किन्तु इस त्रियां किसी भांती भी न मानती थी अंत में विवश होकर दोनों महाशयों ने एक-एक सप्ता है की छुट्टी ली और अयुद्या जी चले पंडित जी को भी साथ चलने के लिए बाद्ध किया मेले ठेले में एक फालतू आदमी से बड़े काम निकलते हैं पंडित जी असमंजस में पड़े परन्तू जब उन लोगों ने उनका व्यदे नस्विकार किया तो इनकार न कर सके और अयुद्या जी की यात्रा का ऐसा सुवसर पाकर ना रुख सके बिलहुर से एक बजी रात को गाड़ी चूटती थी ये लोग खापी कर स्टेशन पर आ बैठे जिस समय गाड़ी आई चारो और भगदर सी पड़ गई हजारो यात्री जा रहे थे उस उतावली में मुन्शी जी पहले निकल गए पंडित जी और ठाकर साहब साथ थे एक कमरे में बैठे इस आफ़त में कौन किस कर आस्ता देखता है गाड़ियों में जगह की बड़ी कमी थी परन्तु जिस कमरे में ठाकर साहब थे उसमें केवल चार मनुश्य थे वो सब लेटे हुए थे ठाकर साहब चाहते थे कि वो उठ जाएं तो जगह निकल आए उन्होंने एक मनुश्य से डाट कर कहा उठ बैटो जी देखते नहीं हम लोग खड़े है मुसाफर लेटे लेटे बुला क्यों उठ बैटे जी कुछ तुमारे बैटने का ठेका लिया है ठाकर क्या हमने किराया नहीं दिया है मुसाफर जिसे किराया दिया हो उससे जाकर मांगो ठाकर जरा होश की बाते करो इस डबे में दस यात्रियों के बैठने के आगया है मसाफिर ये थाना नहीं है जरा जमान सभाल कर बाते कीजे ठाकर तुम कौन हो जी मसाफिर हम वही हैं जिस पर आपने خुफिया फरोसी का अपराद लगाया था और जिसके दोर से आप नकट 25 रुपे लेकर टले थे ठाकर अहाँ अब पहचाना परन्तु मैंने तो तुम्हारे साथ रियायत की थी चालान कर देता तो तुम सजा पा जाते मसाफिर और मैंने भी तो तुम्हारे साथ रियायत की कि गाड़ी में खड़ा रहने दिया धकेल देता तो तुम नीचे जाते और तुम्हारी हड़ी पसली का पता न लगता इतने में दूसरा लेटा हुआ यात्री जोर से ठट्टा मार कर हसा और बोला क्यों दारोगा साहब मुझे क्यों नहीं उठाते ठाकर साहब क्रोध से लाल हो रहे थे सोचते थे अगर थाने में होता तो इनकी जबान खीच लेता पर इस समय बुरे फासे थे वो बलवान मनुष्य थे पर ये दोनों मनुष्य भी हट्टे कट्टे देख पड़ते थे ठाकर संदूक नीचे रख दो बस जगह हो जाए दूसरा मुसाफिर आप यही क्यों नीचे बैट जाए इसमें कौन सी हेट ही हुई जाती है ये थाना थोड़े ये कि आपकी रॉब में फर्क पड़ जाएगा ठाकर साहब ने उसकी और भी ध्यान से देख कर पूछा क्या तुम्हें भी मुझसे कोई बैर है जी हाँ मैं तो आपकी खुन का प्यासा हूँ मैंने तुम्हारा क्या बेकाड़ा है तुम्हारी तो सूरत भी नहीं देखी दूसरा मुसाफिर आपने मेरी सूरत न देखी होगी पर आपके डंडे ने देखी है इसी कल के मेले में आपने मुझे कई डंडे लगाए मैं चुपचाप तमाशा देखता था पर आपने आकर मेरा कचुमर निकाल लिया मैं चुप रह गया पर घाव दिल पर लगा हुआ है आज उसकी दवा मिलेगी ये कहकर उसने और भी पाउं पहला दिया और क्रोध पूर्ण लेतरों से देखने लगा पंडित जी अब तक चुपचाप खड़े थे डरते थे कि कहीं मार पीट न हो जाए अब सर पाकर ठाकर साहब को समझाया जोई तीसरा स्टेशन आया ठाकर साहब ने बाल बच्चों को वहां से निकाल कर दूसरे कमरे में बैठाया इन दोनों दुष्टों ने उनका सबाब उठा उठा कर जमीन पर फेग दिया जब ठाकर साहब गाड़ी से उतरने लगे तो उन्होंने उनको ऐसा धक्का दिया कि बेचारे प्लेटफॉन पर गिर पड़े गाड़ से कहने दोड़े थे कि इंजिन ने सीटी दी जाकर गाड़ी में बैठ गए उधर मुंशी बैजनात की और भी बुरी दशा थी सारी रात जाकते गुजारी जरा पैर फैलाने की जगए न थी आज उन्होंने जेब में बोतल भर कर रख ली थी प्रत्ते की स्टेशन पर कोईला पानी ले ले लेते थे फल ये हुआ कि पाचन क्रिया में विघन पड़ गया एक बार उल्टी होई और पेट में मरोड होने लगी बेचारे बड़ी मुश्किल में पड़े चाहते थे कि किसी भाती लेट जाए पर वहाँ पैर हिलाने की भी जगह न थी लखनव तक तो उन्होंने किसी तरह जब्त किया आगे चल कर विवश हो गए एक स्टेशन पर उतर पड़े प्लेट फॉर्म पर लेट गए पतनी भी घबराई बच्चों को लेकर उतर पड़ी असबाब उतारा परंतु जल्दी में ट्रंक उतार न भूल गई गाड़ी चल दी दारोगा जी ने अपने मित्र को इस दशा में देखा तो वो भी उतर पड़े समझ गए कि हजरत आज जादा चड़ा गए देखा तो मुन्शी जी की दशा बिगड़ गई थी ज्वर पेट में दर्द नसों में तनाव पै और दस्त बड़ा खटका हुआ स्टेशन मास्टर ने ये हाल देखा तो समझे हैज़ा हो गया है हुकम दिया रोगी को अभी बाहर ले जा विवश होकर लोग मुन्शी जी को एक पेड़ की नीचे उठा लाए उनकी पत्नी रोने लगी हकीम डॉक्टर की तलाश हुई पता लगा कि डिस्ट्रिक बोर्ड की तरफ से वहाँ एक छोटा सा अस्पताल है लोगों की जान में जान आई किसी से ये भी मालूम हुआ कि डॉक्टर साहब बिलहौर के रहने वाले हैं धान्डस बंधार दारोगा जी अस्पताल दोड़े डॉक्टर साहब से सारा समाचार कह सुनाया और कहा आप चलकर जरा उन्हें देख तो लीजिए डॉक्टर का नाम था चोखेला कमपॉंडर थे लोग आदर से डॉक्टर कहा करती थे सब वर्तांत सुनकर रुखाई से बोले सबेरे के समय मुझे बाहर ले जाने के आग्या नहीं है दारोगा तो क्या मुझ्शी जी को यहीं लाए चोखेला हाँ आपका जी चाहे लाईए दारोगा जी ने दोड़ धूप कर एक डोली के प्रबंध किया मुझ्शी जी को लाद कर अस्पताल लाए जो ही बरामदे में पैर रखा चोखेला ने डाट कर कहा है जिकरोगी को उपर लाने की आग्या नहीं है बैजनात अचेत तो थे नहीं आवाज सुनी पहचाना धीरे से बोले अरी ये तो बिलहौरी ही के है बला सा नाम है तैसील में आया जाया करते है क्यों महाशाय मुझे पहचानते है चोखेला जी हाँ खुब पहचानता हूँ बैजनात पहचान कर भी अतनी निठुरता मेरी जान निकल रही है जरा देखिए मुझे क्या हो गया है चोखेलाल हाँ ये सब कर दूँगा और मेरा काम ही क्या है फीस दारोगा अस्पताल में कैसी फीस जनावमन चोखेलाल वैसी ही जैसी इन मुझे से वसूल की थी जनावमन दारोगा जी आप क्या कहते हैं मेरी समझ में नहीं आता चोखेलाल मेरा गर बिलहौर में है वहां मेरी थोड़ी सी जमीन है साल में दो बार उसकी देख भाल को जाना पड़ता है जब तहसीर में लगान जमा करने जाता हूँ मुझे जी डाट कर अपना हक वसूल कर लेते हैं नादू तो शाम तक खड़ा रहना पड़े स्याहा ना हो फिर जनाब कभी गाड़ी ना उपर कभी ना उगाड़ी पर मेरी फीस दस रुपे निकालिये देखूं दवा दू तो अपनी राह लीजे दारोगा दस रुपे चोखिलाल जी हाँ और यहां ठहरना चाहें तो दस रुपे रोज दारोगा जी विवश हो गए बैजनात की इस्त्री से रुपे मांगे तब उसे अपने बक्स की याद आई चाती पीट ली दारोगा जी के पास भी अधिक रुपे नहीं थे पर किसी तरह दस रुपे निकाल कर चोखिलाल को दिये उन्होंने दवा दी दिन भर कुछ फाइदा नहुए रात को दशा संभली दूसरे दिन फिर दवा की आवशकता हुई मुंशियाईन का एक गहना जो बीस रुपे से कम करना था बाजार में बेचा गया तब काम चला शाम तक मुंशी जी चंगे हुए रात को गाड़ी पर बैठकर खुब गालियां दी श्रीया युद्ध्या जी में पहुँचकर इस थान की खोज हुई पंडों के घर जगहना थी घर घर आदमी भरे हुए थे सारी बस्ती चान मारी पर कहीं ठिकाना न मिला अंत में ये निश्चे हुआ कि किसी पेड़ के नीचे डेरा जमाना चाहिए किन्तु जिस पेड़ के नीचे जाते थे वहीं यात्री पड़े मिलते खुले मेदान में रेद पर पड़े रहने के सिवा और कोई उपाय न था एक स्वच्छ स्थान देखकर बिस तरह बिचाय और लेटे इतने में बादल खिराए बूंदे गिरने लगी बिजली चमकने लगी गरज से कान के पर्दे फटे जाते थे लड़के रोते थे इस्तरियों के कलेजे काप रहे थे अब यहां ठहरना दुस्स्य था पर जाएं कहां अकस्मात एक मनुष नदी की तरफ से लालटेन लिए आता हुआ दिखाई दिया वो निकट पहुँच गया तो पंडिज जी ने उसे देखा आकरिती कुछ पहचानी हुई मालुम हुई किन्तु ये विचार ना आया कि कहां देखा है पास जाकर बोले क्यों भाई सहब यहां ये आत्रियों के ठहरने के लिए जगह न मिलेगी वो मनुष रुग्या पंडिज जी की ओर ध्यान से देख कर बोला आप पंडिज चंद्रधर तो नहीं है पंडिज जी प्रसन हो कर बोले जियां आप मुझे कैसे जानते हैं उस मनुष ने साधर पंडिज जी के चरणश हुई और बोला मैं आपका पुराना शिशू मेरा नाम कृपा शंकर है मेरे पिता कुछ दिनों बिलहौर में डाक मुझे रहे थे उनी दिनों मैं आपकी सेवा में पढ़ता था पंडिज जी की स्मृति जाकी बोले ओहो तुम ही हो कृपा शंकर तब तो तुम दुबले पतली नड़के थे कोई आठ नौ साल हुए होंगे कृपा शंकर जी हाँ नवा साल था मैंने वहाँ से आकर इंट्रेंस पास किया अब यहाँ मिनिस्पिलिटी में नौकर हूँ कहिए आप तो अच्छी तरह रहे सौभाग था कि आपके दर्शन हो गए पंडित जी मुझे भी तुमसे मिलकर बड़ा आनंद हुए तुम्हारे पिता अप कहा है कृपा शंकर उनका तो देहां थो गया माता साथ है आप यहाँ कब आए पंडित आज ही आया हूँ पंडों के घर जगह न मिली विवश वोकर यही रात काटने की ठहरी कृपा शंकर बाल बच्चे भी साथ है पंडित नहीं मैं तो अकेली ही आया हूँ पर मेरे साथ दारोगा जी और सियाहि नवीस सहब है उनके बाल बच्चे भी साथ है कृपा शंकर कुल कितने मनुष होंगे पंडित है तो दस कि तोड़ी सी जगह में निर्वाह कर लेंगे किरपा शंकर नहीं साहब, बहुत से जगह लीजे मेरा बड़ा मकान खाली पड़ा है चलिए आराम से एक, दो, तीन दिन रहे मेरा परम सहुभा कहे कि आपकी कुछ सेवा करने का अफसर मिला किरपा शंकर ने कई कुली बुलाए असबाब उठवाया और सब को अपने मकान पर ले गया साफ सुथरा घर था नौकर ने चट पर चार पाईयां बिछा दी घर में पूरियां पकने लगी किरपा शंकर हाथ बांधे से वक्की भाती दोड़ता था हिरदयो लास से उसका मुख कमल चमक रहा था उसकी विनय और नम्रता ने सब को मुख्ध कर लिया और सब लोग तो खापी कर सुए किन्तु पंडिच चंद्रधर को नीन नहीं आई उनकी विचार शक्ति इसी आत्रा की घटनाओं का उलेख कर रही थी रेल गाड़ी की रगड जगड और चिकित साले की लूट खसोट के सम्मुख कृपा शंकर की सहिरदयता और शालीनता प्रकाश मैं दिखाई देती थी पंडिच जी ने आज शिक्छक का कोरो समझा उन्हें आज इस पद की महान तग यात हुई ये लोग तीन दिन आयुद्ध्य रहे किसी बात का कश्ट न हुआ कृपा शंकर ने उनके साथ जाकर प्रतेग धाम का दर्शन कराया तीसरे दिन जब लोग चलने लगे तो वे स्टेशन तक पहुँचाने आया जब गाड़ी ने सीटी दी तो उसने सजल नेत्रों से पंडी जी की चरन शुए और बोला कभी कभी इस सेवक को याद करते रहीएगा पंडी जी घर पहुँचे तो उनके सभाव में बड़ा परिवर्तन हो गया था उन्होंने फिर किसी दूसरे विभाग में जाने की चेश्टा नहीं की अभी आप सुन रहे थे मुशी प्रेम चंद के लिखे कथा संग रहे मान सरुवर आठ की कहानी बोध मेरी यानि समीर गोस्वामी की आवाज में